आज ही डाउटनेट आप डाउनलोड करें डाउटनेट पर होगा अब आपके सभी Maths, Chemistry, Physics और Biology डाउट्स का सफाया बस अपने question की photo खीचो उसे crop करो और तुरंत वीडियो solution पाओ डाउनलोड नाओ 4x plus 12y minus 3z plus 1 is equal to 0 तो हमको question में क्या find out करना है हमको इस point की distance find out करनी है इस line से जो की measured है इस plane के parallel तो सबसे पहले अगर हम देखे equation of given plane वो क्या है 4x plus 12y minus 3z plus 1 is equal to 0 अब हम माल लेते है let point P जिसके coordinate है minus 2 3 और minus 4 यह हमारा given point है ठीक है यह हमारा given point है तो हम क्या करते है और जो हमारा line के equation given है line के equation का given है equation of line वो है x plus 2 upon 3 is equal to 2y plus 3 upon 4 is equal to 3z plus 4 upon 5 let's suppose यह lambda के equal है तो कोई भी general point जो इस line पे होगा उसको हम कैसे लिखेंगे और let's suppose यह general point क्या है q है तो general point q on this line वो क्या हो जाएगा कैसे लिखेंगे 3 lambda minus 2 फिर y coordinate के लिखेंगे तो यह value equal होगी lambda की तो 4 lambda minus 3 4 lambda minus 3 upon 2 इसे तरह यह 5 lambda minus 4 upon 3 ठीक है यह value equal करते है लेंडा की तो यह value आगे अब यह point q आगे जो की हमारा इस line पे लाई करेगा यह let's suppose equation second है और यह equation first तो यह point इस line पे लाई करेगा दीखें ऐसे लाई करेगा कि जो हमारा pq है pq point वो हमारा इस plane के parallel ठीक है तो यहाँ से मैं क्या लिख हूँगा keep point let point q lie on the line line पे लाई करेगा line वो भी कौन से सेकेंड second line पे लाई करेगा such that such that pq is parallel to given plane equation first ठीक है वो question में given ही है की parallel है plane के ठीक है तो हमने क्या किया point q के coordinate निकाल लिए lambda के term से में वो line पे लाई करेगा और ऐसा लाई करेगा कि pq parallel हो जाएगा plane के अब यहाँ से अगर मैं देखो तो pq अगर लिखो pq पी कोडिनेट क्या है हमारा minus 2 3 minus 4 अब q की कोडिनेट देखो तो 3 lambda minus 2 4 lambda minus 3 upon 2 5 lambda minus 4 upon 3 यह है तो अगर हम इसके direction ratio लिखें direction ratios of pq वो कैसे हो जाएगा यह आजाएगा हमारा 3 lambda minus 2 और प्लस का 2 3 lambda minus 2 और प्लस का 2 पिर आएगा यहाँ पे 4 lambda minus 3 upon 2 ठीक है और यहाँ पर किता आजाएगा minus का 3 ठीक है minus का 3 कॉमा यह किता हो जाएगा 5 lambda minus 4 upon 3 और minus और फिर minus minus प्लस 4 हो जाएगा तो direction ratios अगर निकालों तो किता आजाएगा यह 3 lambda यहाँ पर किता आजाएगा 4 lambda minus 9 upon 2 कामा 5 lambda यहाँ टेक 12 minus 4 यानि की प्लस का 8 तो 5 lambda plus 8 upon 3 गया गया अब direction ratio अब हम लिखेंगे डायरेक्शन रेसियोज डायरेक्शन रेसियोज आफ ता नॉर्मल to given plane तो वो किता हो जाएगा अगर मैं देखो तो 4 12 और minus का 3 तो यहाँ जाएगा यह 4 12 और minus 3 तो चुकि parallel है PQ line plane equation first के PQ जो है इस equation के plane के equation के parallel है तो यहाँ पर मैं लिकूँँगा PQ parallel to plane equation first के पार के जाएड़े ए to नौर्फ़े का नौर्म ले एकर रहड़े नहींğ के तो रहर तो यहाँगे झाल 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 क्लासिक्स ट्वेल से लेके नीट आयाईटी जेही मेंस और एडवांस के लेवल तक तस मिलियन से जादा स्टुडेंट्स कभर होसा आज ही डाउनलोड करें डाउटने टाप या वाथ्साप कीजिए अपने डाउट्स आज चारसो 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 पर